तो दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं इंजीनियरिंग की। और अगर आप भी चाहते हैं इंजीनियर बनना या फिर करियर बनाना इंजीनियरिंग में, तो सबसे पहले क्या करना है भाई, आपको पता ही है, चैनल सब्सक्राइब कर लेना है ताकि सारी जानकारी, चाहे कॉलेज हो, कोर्सेज हो या फिर करियर से जुड़ी कोई भी जानकारी, यही इसी चैनल पर सबसे पहले आपको मिलने वाली है। और दोस्तों में शेयर करना नहीं भूलना है, क्योंकि दोस्त होते किस लिए भाई, उनका भी भला हो जाएगा, है कि नहीं। बढ़िया, आज का जो टॉपिक है जिस पे हम डिस्कस करने वाले हैं वो ऐसे इंजीनियरिंग कॉलेज की बात कर रहे हैं साउथ इंडिया में। साउथ इंडिया में हम तमिलनाडु पहुंचे और तमिलनाडु में चेन्नई के बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस की हम बात कर चुके थे, लेकिन अब जो समय है तमिलनाडु में एक दूसरी अच्छी सिटी जिसका नाम है कोयम्बतूर। और कोयम्बतूर में बहुत पुराना इंस्टीट्यूट, जी हाँ बोल सकते हैं इस इंस्टीट्यूशन का नाम भी कोयम्बतूर के नाम से ही पड़ा है। हाँ जी, Coimbatore Institute of Technology की हम बात करने वाले हैं। और ये सच्ची बताएं तो भाई एक एजुकेशनल ट्रस्ट है जिसके द्वारा इसको स्टैब्लिश 1956 में किया गया था। बिल्कुल आप मान लीजिए आज़ादी के कुछ समय बाद की ही बात है। और उस समय टेक्नोलॉजी या इंजीनियरिंग के क्षेत्र में प्रगति करने के लिए साउथ इंडिया में ये इंस्टीट्यूशन स्टार्ट किया गया था, जो कि वी रंगास्वामी, ये एजुकेशनल ट्रस्ट है नायडू जी के नाम से, और इनके द्वारा ही इसको स्टैब्लिश किया गया था। अब जाके कुछ समय पश्चात 1987 के करीब इसको ऑटोनॉमस दर्जा दे दिया गया था और अब फिलहाल तो ये यूनिवर्सिटी का काम कर रही है। हाँ जी, सारे के सारे कोर्सेज कंडक्ट कराते हैं ये, केवल टेक्नोलॉजी के ही नहीं, सारे आर्ट्स हो, ह्यूमैनिटी हो, मेडिकल हो, लॉ हो, सारे कोर्सेज ही कंडक्ट कराते हैं। ठीक है, सो हम यहाँ जो फोकस करने वाले हैं वो तो आपको पता ही है, इंजीनियरिंग पे फोकस करने वाले हैं, क्योंकि आप में से जितने भी चाह रहे हैं इंजीनियरिंग करना तो वो अगर कोयम्बतूर जाना चाह रहे हैं तो हो सकता है, हो सकता है क्या, मेरे को लगता है कि ये नाम ज़रूर बकेट में होगा आपकी, और ये इंस्टीट्यूट क्या आपके लायक है या नहीं है ये आपको इस वीडियो के आखिर में समझ में आ जाएगा। तो मैं नहीं बताऊंगा, ये तो आप ही समझ जाएंगे कि आपके लिए बेस्ट क्या है। हाँ, अगर जानना चाह रहे हैं कि क्या बेस्ट हो सकता है आपकी प्रोफाइल पे, तो भाई नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म आपको ज़रूर फिल करना है ताकि आपकी प्रोफाइल पे बेस्ट आप समझ सको। ठीक है कि नहीं। चलिए तो स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे ये सारी चीज़ें मैं बता ही चुका हूँ आपको। CIT Coimbatore Institute of Technology, Coimbatore Tamil Nadu में स्टाब्लिश 1956 में हुआ था, 1987 में इसको ऑटोनॉमस दर्जा दे दिया गया था और सारी चीज़ें ये आपको पता ही है। प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है, अच्छा खासा नाम इसका, हाँ फेमस इंस्टीट्यूशंस में आता है साउथ इंडिया में या तमिलनाडु में हम देखें तो बहुत बढ़िया। आगे क्या क्या स्पेशलाइजेशंस ये ऑफर कर रहे हैं, अगर हम यहाँ जाके एडमिशन लेना चाहें तो ये सारी की सारी आप स्पेशलाइजेशंस देख सकते हैं, जिन्हें हम कोर स्पेशलाइजेशन कहते हैं। कुछ नई चीज़ें भी एड ऑन करी हुई हैं इन्होंने, सिविल मैकेनिकल इंजीनियरिंग के अलावा यहाँ पे चाहे इलेक्ट्रिकल हो, इलेक्ट्रॉनिक हो, केमिकल हो, मैकेनिकल के बाद इंफॉर्मेशन हो, ये सारी पुरानी पुरानी कंप्यूटर साइंस इत्यादि, लेकिन कुछ चीज़ें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, डेटा साइंस वगैरह इन्होंने अपग्रेड करी हुई है। ये सीएस के अंदर की स्पेशलाइजेशन जो अब ज़्यादा बच्चे प्रेफर करें, तो वो सारी चीज़ें इन्होंने यहाँ पे रखे रखी हुई हैं। क्या बताया बी प्रोग्राम के बारे में, तो आप नए बच्चे को बता सकते हैं, बाकी पुराने सभी लोग जानते हैं और अगर वीडियोस देखी हुई हैं तो वो भी समझ गए होंगे कि इंजीनियरिंग का ये जो कोर्स होता है ये चार सालों का कोर्स होता है और सेमेस्टर सिस्टम हमारे यहाँ चलता है, एक साल में दो सेमेस्टर यानी आठ सेमेस्टर की ये पूरी पढ़ाई होती है इंजीनियरिंग की, जिसमें बिल्कुल बेसिक पढ़ाई एक साल, पहली साल, चाहे पहला दूसरा सेमेस्टर, किसी भी इंजीनियरिंग ब्रांच जो आपने चूज़ करी है उसमें बेसिक इंजीनियरिंग ही पढ़ाई जाती है आपको, मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, ताकि आपको हाँ उस इंजीनियरिंग के स्ट्रक्चर में, ढांचे में सांचा जा सके और आप धीरे धीरे आगे जाके इंजीनियरिंग को अच्छे से प्रेफर कर पाएँ। तो ये पहली साल तो आपकी कॉमन होती सभी ब्रांचेस के लिए, फिर उसके बाद स्पेशलाइज्ड ब्रांचेस में आप थर्ड सेमेस्टर से जाते हैं। लेकिन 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 ये इंस्टीट्यूट का बिल्कुल मेन गेट आप बोल सकते हैं और पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा बना हुआ। कैसे एडमिशन हो अगर हम कोयम्बतूर इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेना चाहते हैं तो? अब मैंने आपको कई बार बताया, कई बार बताया ऐसे है कि यार प्रक्रियाएं होती हैं, अलग-अलग प्रकार की काउंसलिंग्स होती हैं, कैसे आप जा सकते हो। तो सबसे पहले होती है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। एलिजिबिलिटी मतलब हमारे पास मिनिमम क्या क्वालिफिकेशन हो जिसके बेसिस पे हम इंजीनियरिंग कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको पता है कि कक्षा बारहवीं आपको पास होना चाहिए पीसीएम से। फिफ्टी परसेंट का मार्क्स का क्राइटेरिया होता है, एग्रीगेट वगैरह अलग-अलग हाँ कोर्सेज में ले लिया जाता है कि पर्टिकुलर इन तीन सब्जेक्ट होने चाहिए, इसमें ये एग्रीगेट होना चाहिए, ये सारी चीज़ें रहती हैं। कई कई जगहों पे इनको एक्सक्लूड भी कर दिया जाता है, लेकिन कई जगहों पे इनको रखा जाता है। फिफ्टी परसेंट के बाद कुछ रिजर्वेशन जो कैटेगरी रिजर्व होती हैं उनके लिए पाँच परसेंट का रिलैक्सेशन मिल जाता है। और ये बेसिक क्राइटेरिया आपके केवल किस लिए है? हाँ ये है कि फर्दर आप आगे के एग्ज़ाम दे पाएँ, एंट्रेंस एग्जामिनेशन, जिसमें नेशनल लेवल, स्टेट लेवल और यूनिवर्सिटी लेवल के एग्ज़ाम्स होते हैं। अब बस नेशनल लेवल में जेईई मेंस एडवांस हो गया, फिर स्टेट लेवल में क्या हो जाते हैं आपके पर्टिकुलर, जैसे तमिलनाडु की हम बात करें तो तमिलनाडु में तमिलनाडु इंजीनियरिंग एंट्रेंस या एडमिशन टेस्ट होता है, उसके बेसिस पे ये सारी की सारी काउंसलिंग और उसके बेसिस पे एडमिशन मिल जाता है। या हम यहाँ इसी बात का कोयम्बतूर इंस्टीट्यूट की बात कर रहे हैं तो ये तो फिलहाल अपना खुद का इंस्टीट्यूशन का ये एंट्रेंस एग्जाम नहीं कंडक्ट करवाते, टी एन ई ए के बेसिस पे ही एडमिशन लेते हैं, या वहाँ की चेन्नई की या तमिलनाडु की जो डायरेक्टरेट ऑफ टेक्निकल एजुकेशन है उसके बेसिस पे यहाँ पे एडमिशन हो जाता है उनकी काउंसलिंग के बेसिस पे। तो ये सारी चीज़ें इन्होंने बताई हुई हैं। तमिलनाडु गवर्नमेंट के जो नॉर्म्स हैं उसके बेसिस पे आपको यहाँ पे एडमिशन मिल जाता है। एडमिशन के लिए क्या क्या चाहिए है तो मैंने आपको बता ही दिया है कि मिनिमम ट्वेल्थ में परसेंटेज क्राइटेरिया वगैरह सारी चीज़ें और क्या कैसी चीज़ें होंगी। अब आती है दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या, फीस स्ट्रक्चर। किसी भी इंस्टीट्यूट को हम देख रहे हैं तो हम देखते हैं कि यार हमारे लिए क्या बेस्ट हो सकता है, फीस स्ट्रक्चर अफोर्डेबल है कि नहीं है, क्योंकि बहुत सारे प्राइवेट इंस्टीट्यूट ऐसे होते हैं जिनका बहुत तगड़ा फीस स्ट्रक्चर होता है और हर कोई उसको अफोर्ड नहीं कर पाता। ये बड़ी समस्या की बात हो जाती है क्योंकि भारत में क्या है हमें पता है बहुत सारी फैमिलीज बिलोंग करती हैं मिडिल क्लास से या फिर लोअर मिडिल क्लास से, जिनकी ऑल ओवर सारी की सारी इनकम ही साल भर की इतनी होती है जो बहुत सारे इंस्टीट्यूशन की फीस भी अफोर्ड नहीं कर सकते। तो अगर ऐसी आपकी कंडीशन है या नहीं भी है, ज़रूरी नहीं कि हो ही, लेकिन आप चाह रहे हैं एक बेहतर कॉलेज या इंस्टीट्यूशन जो आपके प्रोफाइल पर बेस्ट हो आपके लिए, तो नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म फिल ज़रूर कर दीजिएगा ताकि आपके लिए बेस्ट आप पता कर पाए, समझ पाए। चलिए, ये फीस स्ट्रक्चर आप देख पा रहे होंगे, बहुत ज़्यादा फीस स्ट्रक्चर इन्होंने नहीं बताया, आप देखेंगे तो, लेकिन ये याद रखिए ये जनरल काउंसलिंग का है। हाँ जी, चौबीस पच्चीस हज़ार रुपये एक साल की फीस का इन्होंने बताया हुआ है। इसके हिसाब से लगभग एक सवा लाख रुपये में आपकी इंजीनियरिंग ये करा देते हैं। ये ट्यूशन फीस है, लेकिन आप रहेंगे हॉस्टल में, हाँ अगर वहीं से कोयम्बतूर से बिलोंग नहीं करते हैं तो, तो भाई उसके लिए अलग अलग फीस है, साठ पैंसठ हज़ार रुपये बॉयज़ और गर्ल्स की फीस है, हॉस्टल फीस, रहना खाना दोनों चीज़ें हैं यहाँ पे बस, ठीक है। तो सारी की सारी अगर आप देखें तो ऑन एन एवरेज एक लाख के करीब आपको फीस पड़ने वाली है, रहना खाना पढ़ना सारी एक्स्ट्रा खर्चे आपके वो अलग हो जाते हैं, यहाँ हम केवल इन्हीं चीज़ों को बताते हैं। तो भाई ये एक लाख के हिसाब से चार लाख में आपकी इंजीनियरिंग हो जाएगी। अब चार लाख इंजीनियरिंग करना मतलब मोस्ट ऑफ द पीपल जितने हैं बहुत सारे बच्चे इसको अफोर्ड कर सकते हैं, ये सच्चाई है। अच्छा नाम इसीलिए है इनका, और फिर प्लेसमेंट आती हैं चीज़ें। क्यों हम चार साल इन्वेस्ट कर रहे हैं और चार साल में पैसे ही इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं, हम अपना टाइम भी इन्वेस्ट कर रहे हैं। और टाइम इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, टाइम इज मनी, अपने आप में टाइम बहुत बड़ी चीज़ होती है। सो टाइम के बाद क्या चार साल बाद हमें रिटर्न निकल के आ रहा है, और वो कहाँ से पता चलेगा? इन रिकॉर्ड से। वो रिकॉर्ड्स कौन से होते हैं? प्लेसमेंट के रिकॉर्ड्स। हाँ भाई, तो प्लेसमेंट के कैसे क्या रिकॉर्ड्स हैं, देखो यार, जैसे मैंने बता चुका है कि ये जो इंस्टीट्यूट है इसका नाम शुमार है। हाँ भाई, सच्चाई यही है, फेमस इंस्टीट्यूशन में एक माना जाता है ये कोयम्बतूर के। तो इनके पैकेजेस आप देखें, अगर हाईएस्ट पैकेज की इन्होंने बात करी है तो 34 LPA का, हाँ डी ई सौ कंपनी है जिन्होंने ऑफर किया था लास्ट टू लास्ट ईयर। और यहाँ टोटल एक सौ इक्यावन कंपनीज आई थी जिन्होंने विजिट किया था बच्चों को प्लेसमेंट के लिए, रिक्रूटमेंट के लिए, और बच्चों को सिलेक्ट करके गई थी। तो यार रिकॉर्ड्स में आपको बता दूं कि हाईएस्ट प्लेसमेंट जो होता है वो हर किसी को नहीं मिलता है कि नहीं, वो मिलता है ऑन एन एवरेज प्लेसमेंट से, जो इन्होंने ढंग से बताया नहीं है, लेकिन इनका ढाई तीन लाख का ऑन एन एवरेज प्लेसमेंट है, जो कि आप समझें कि क्या है, हाँ आपकी टोटल फीस से कम है हो सकता है, लेकिन हाँ साल दो साल में आपका टोटल खर्चा निकल जाए अगर ऑन एन एवरेज प्लेसमेंट भी हमको मिलता है तो। लेकिन मेरा ये मानना है कि जब इस फीस इतनी खर्च करनी है, लाख डेढ़ लाख रुपए एटलीस्ट आपको साल के खर्च करनी है, तो और अच्छे अच्छे ऑप्शंस हो सकते हैं आपके पास। बिल्कुल सच्चाई है ये, और ऑप्शन हो सकते हैं। वो ऑप्शन अगर जानना है आपकी प्रोफाइल पे क्या बेस्ट हो सकता है तो प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म फिल करना नहीं भूलना है। चलिए रैंकिंग्स, हाँ जी रैंकिंग के बेसिस पे ही नाम होता है किसी इंस्टीट्यूशन का। हाँ भाई, वो कौन सी रैंकिंग पे आते हैं, किस टाइप के काम कर रहे हैं, और ये रैंकिंग ऐसे ही नहीं मिलती। हाँ प्राइवेट इंस्टीट्यूशन की रैंकिंग अलग मिल जाती है प्राइवेट इंस्टीट्यूशन से आप लोग, लेकिन गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस की क्या है रैंकिंग ऐसे नहीं। जैसे हमने बात करें यहाँ इनकी रैंकिंग में NIRF आप देख पा रहे हैं, हाँ ये रैंकिंग फ्रेमवर्क है नेशनली, और ये अच्छे खासे बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस और यूनिवर्सिटी को रैंकिंग प्रोवाइड कराता है। तो उसमें रैंकिंग में आप देखेंगे इनकी लेटेस्ट रैंकिंग 2020 की जो है वो एक सौ इक्यावन से 200 कॉलेजेस के बीच की मानी जा रही है, जो ठीक ठाक हो सकती है, अच्छी रैंकिंग मानी जाती है ऑल ओवर इंडिया में ओवरऑल। फिर इंजीनियरिंग रैंकिंग की अगर हम बात कर ले तो वहीं एक सौ चारवीं रैंक दो हज़ार बाईस में इनको मिली थी, उससे पहले एक सौ दो भी रैंक वो 2021 की थी, है ना। हालांकि थोड़ा सा फिसल गए हैं रैंकिंग में, लेकिन ठीक है, ये 100 200 100 के अंदर आना भी अपने आप में बड़ी चीज़ मानी जाती है। और यहाँ आर्या की रैंकिंग में तीसरे नंबर पे है 2020 की। तो ये गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस की रैंकिंग है, याद रखिए। प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस की रैंकिंग खरीदी जा सकती है। ऐसा बोलते हैं कि भाई हाँ, क्योंकि बहुत सारे लोग पार्टिसिपेट नहीं करते, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे और सारी चीज़ें हो जाती हैं, आपको फ़ायदे की हो जाती है। लेकिन गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन की रैंकिंग के हिसाब से ठीक ठाक स्ट्रक्चर आपको देखने को यहाँ मिल रहा है। स्टूडेंट यूनियंस, हाँ भाई देखो यार क्या होता है, केवल पढ़ाई एक मात्र चीज़ नहीं है जिस पे आपका करियर बनता है। पढ़ाई के अलावा भी आपका ओवरऑल डेवलपमेंट होना चाहिए, जो किसी भी इंस्टीट्यूशन का एक मेन मोटो होता है या विजन होता है कि हर बच्चे को क्या करें, ओवरऑल डेवलप करें। और ओवरऑल डेवलपमेंट कैसे होता है, इन्हीं सारी चीज़ों की वजह से। और इसके लिए इन्होंने यहाँ स्टूडेंट्स ने बहुत सारी यूनियंस बना के रखी हैं, क्लब्स बना के रखे हैं। ऐसा इन्होंने बताया है कि अलग-अलग 20 से ज़्यादा क्लब्स हैं बच्चों के, जो बच्चों को एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में फोकस कराते हैं। तो ये अच्छी चीज़ है किसी भी इंस्टीट्यूशन के लिए। इंफ्रास्ट्रक्चर अगर देखें तो library, hostel, seminar, conference, auditorium, amphitheatre, ये, ये सारी चीज़ें या लैंग्वेज लैब, ये सब बेसिक फैसिलिटीज़ मानी जाती है किसी भी इंस्टीट्यूशन के लिए। अब वो प्राइवेट है तो वो उसको थोड़ा बड़ा चढ़ा के बताते हैं कि हमारे पास ये फैसिलिटी है, गवर्नमेंट वाले बताते नहीं, प्रचार ही नहीं करते, ज़रूरत ही नहीं पड़ती। तो इन सारी चीज़ों का ये पैसा ले लेते हैं, सारी चीज़ें ओवरऑल डेवलपमेंट के नाम से। लेकिन अगेन किसी इंस्टीट्यूशन में ये बेसिक फैसिलिटी ना हो तो बिल्कुल जाने का नहीं है, सच्चाई है, ठीक है। फिर ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस करी। अब एक चीज़ और इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि हमने फीस की बात कर ली, स्पेशलाइजेशन की बात कर ली, और किसकी बात कर ली, इनके प्लेसमेंट्स की बात कर ली, फैसिलिटीज़ की बात कर ली। इंपॉर्टेंट चीज़ जो होती है वो क्या है? हाँ, ये सारी फैसिलिटीज़ मैंने आपको बताई दी। ये नेटवर्क, ये नेटवर्क मतलब क्या कि आप भाई 1956 के एस्टैब्लिशमेंट आपका है और आज अगर हम देखें तो लगभग छप्पन, अ, सत्तर सालों का आपका एक्सपीरियंस हो चुका है इस फील्ड में। और 70 सालों में आपके स्टूडेंट किस किस मुकाम तक पहुंचे हैं, आपका नाम रोशन कैसे हुआ है, क्यों आप फेमस कॉलेजेस में आते हैं, तो उसके पीछे की वजह ये है एलमनाई नेटवर्क। और भाई आप देखें तो भाई चंद्रशेखरन, एन चंद्रशेखरन, इनका नाम तो आपने सुना ही होगा, नहीं सुना तो आपको बता दें टाटा सन्स के ये चेयरमैन रह चुके हैं और ये यहाँ के हाँ, स्टूडेंट रहे हैं, कब के हैं, 1976 बैच के हैं। उसके बाद इधर देखेंगे आए तो कृष्णा नारायण साहब, ये भी आप जानते ही होंगे, मतलब कम ही सुना होगा, लेकिन अब फिलहाल यूएसए में ये वर्क कर रहे हैं, हाँ प्रोफेसर के तौर पे। और भाई पीछे आप देखें तो इंजीनियर सुब्बिया अरुणन, और ये भैया आय हाय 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 क्या है, इसरो का नाम सुना है कि नहीं सुना है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। तो इसरो में ये प्रोजेक्ट डायरेक्टर के तौर पे अभी वो कर रहे हैं। तो भाई ये ऐसे ऐसे मुकाम पे इनके स्टूडेंट्स पहुंच चुके हैं, ये अपने आप में बड़ी चीज़ होती है, नेटवर्क तगड़ा है और इसी कारण से नाम है इस Coimbatore Institute of Technology का, जो कि कोयम्बतूर तमिलनाडु में स्टैब्लिश है। अगर आप भी देख रहे हैं या फिर टारगेट कर रहे हैं इंस्टीट्यूशन को, तो अब भाई लास्ट में आप समझ तो गए होंगे आपके लिए बेस्ट हो सकता है कि नहीं हो सकता, क्योंकि सारी चीज़ें हमने प्रो एंड कॉन सारी चीज़ें डिस्कस कर ली। इसके बाद अगर फिर भी आपको समझ नहीं आ रहा है और ऑप्शंस आप चाह रहे हैं या चाह रहे हैं कि आपकी प्रोफाइल पे बेस्ट क्या होगा ये हम बताएं, तो नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म ज़रूर फिल कर दीजिएगा और आपकी प्रोफाइल पे बेस्ट क्या है ये हम आपके लिए बताएंगे। तो भाई ये सारी की सारी जानकारी, चाहे कॉलेजेस हो, करियर हो या फिर कोर्सेज की हो, ये हम देते ही रहते हैं। तो मिलेंगे अगली वीडियो में अगली जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.